नवश्कार और वेलकम टू योगी रजा चैनल आज का वीडियो उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट है जो चाहते है नैचरल तरीकों से हमारा स्कीन ग्लो करेंगे आज हम दिखाएंगे एक एक योग क्रिया जिसको करने पर आपका स्कीन नैचरली ग्लो करेंगा साथ में बने रहिए वीडियो को पूरा देखिए स्किप ना करके और हमारा चैनल में नया है तो सब्सक्राइब करिए और इसको अच्छा लगे तो लाइक दीजिए और शेयर करिए काम में आए तो और किसी अभी इसमें भाला हो सकता है चलिए शुरू करते हैं कैसे नैचरल बैटने के लिए जाए तक है सांस चोड़िए जैसा कि मानिए कि नाक में कुछ मच्छर बैठा है नाक के ऊपर तो इसको जैसे चुड़ाते हैं ऐसा करते हैं वही करिए और यहीं तरीका है इसको पांच से शुरू करिए फिर दस मिनिट तक कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है धीरे धीरे करिएगा याने सेकंड एक सेकंड में एक हिट इससे ज्यादा जल्दी ना करिए और यह करते करते स्पीड बढ़ जाएगा तो थोड़ा रोक दीजिए उसके बाद फिर से करि एक ग्लास पानी कम से कम पीजिए पहला काम जो है सुबा का फिर बाद में फ्रेश होके इसको आपने कर लिए पंदरा मिनिक उसके बाद स्कीन आपका पूरा ग्लो करेगा एकदम जैसा कि है ना की लगता है कि हमने क्रीम लगाया है क्या तो थोड़ा बहुत कुछ ओई करिवाशन में इसको कपलवाती कहता है क्या होता है कि हमारी भोजन हमने ले रहा है उसका पूरा पोशन अगर आपको मिलता है तब तो नेचरल सिस्टेम को अपग्रेट कर देता है और कपलवाथ यह कैसा कृँए है जो हमने खाना खाया है उसको पचाने में इससे अच्छा चीजे है ही नहीं नैचरल तरीकों से और साथ में सारे और्गन्स अब्डोमेन के अंदर जो है सब के उपर भाइब्रेशन हो रहा है इसके भी असर पड़ता है और देखिएगा तबियत खराब होने पर स्कीन की उपर एक नैचरली दवाव आजाता है इससे पता चलता है कि हमारा तबियत बिगाड़ रहा है तो यह रिवर्स अगर हमने कर दिया तो नैचरली दवर्स इंपक्ट इट विल हम और स्कीन हमारा त्वाचा की उपर सबसे पहले वह असर करेगा और वह पॉजिटिविटी में ले जाएगा और हमारा स्कीन ग्लो करना शूरू हो जाएगा साथ-दस दिन में आप पहला एक राउंड करिएगा साथ-दस दिन में आप अच्छा महसूस करिएगा उसके बाद तो आप कंटिन्यू करिएगा इसको ऐसा नहीं है कि दो दिन चार दिन कर दिये और छोड़ दिये वो ना करे तो आपका स्कीन ग्लो करेगा ही करेगा फिर से आवहान करता हूं कि सब्सक्राइब करें इसको लाइक दे और शेर करें थैंक यू साथ में बने रहे हैं नए नए आइडिया के लिए